Hello everyone, welcome to the new video from LawBuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सर आज की वीडियो सारे DU LLB के 2021 के एस्पिरेंट्स के लिए होने वाली है कि बहुत ही जल्दी कुछ महीनों के अंदर ये एग्जाम आने वाला है। तो बच्चों के माइंड के अंदर एक क्वेश्चन है कि सर हमने प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिया है तो हमें आगे क्या करना चाहिए, या हमने अभी तक प्रिपरेशन स्टार्ट ही नहीं करी है तो आगे हमें प्रिपरेशन कैसी करनी चाहिए। सो, आज की वीडियो के अंदर मैं कंप्लीटली आपको बताने वाला हूँ कि यार चाहे आपने प्रिपरेशन स्टार्ट करी है या चाहे आपने प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं करी है, अगले फ्यू मंथ्स में आपको क्या करना चाहिए जिसकी वजह से आप श्योर श्योर DU LLB 2021 का एग्जाम क्लियर कर पाओ, Law Faculty दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर आप लैंड कर पाओ, CLC, LC 1 या LC 2 के अंदर आपका एडमिशन हो जाए। इन सब के बारे में मैं डिस्कस करने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले एक क्वेश्चन है सबसे ज्यादा बच्चों के माइंड के अंदर कि क्या ये पॉसिबल है to crack the exam in 3 months? क्योंकि मान लेते हैं आज ये वीडियो मैं मार्च में बना रहा हूँ, ठीक है। सो जो आपके पास पूरा अभी मार्च का महीना है, पूरा आपके पास अप्रैल का महीना है, उसके बाद आपके पास मई का मंथ भी है, एंड इनफैक्ट मैं तो ये मान लेता हूं कि शायद आपके पास जून का भी मंथ होगा ही, एंड जो एग्जाम होगा ये जाके समवेयर जुलाई के अंदर होगा। अभी तक कोई इसकी नोटिफिकेशन नहीं आई है। जब भी इसकी नोटिफिकेशन आएगी तो इसके बारे में वीडियोस हम अपलोड कर देंगे यूट्यूब चैनल के ऊपर, लेकिन फिर भी हम एज्यूम करके चलते हैं कि हाँ यार जुलाई तक इसका एग्जाम होने वाला है, तो रफली रफली हमारे पास 3 टू 4 मंथ्स है। तो क्या 3 टू 4 मंथ्स इनफ है इस एग्जाम को क्लियर करने के लिए? तो मैं कहूंगा श्योरली। ये अब आपके कैलिबर के ऊपर डिपेंड करता है कि आप अगले 3 टू 4 मंथ्स कैसे यूटिलाइज करते हो, कैसे आप अपना आउटपुट निकालते हो, क्या आपका एप्टीट्यूड लेवल है, क्या आपकी अंडरस्टैंडिंग है, ये सारी चीजों के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप थोड़ी बहुत भी मेहनत करते हो तो श्योरली इस एग्जाम को आप अच्छे मार्क्स के साथ क्लियर कर सकते हो। अगर फ्रेंड्स मैं बात करूं सबसे पहले कि इस एग्जाम में आता क्या है, क्योंकि एग्जाम के बारे में, एग्जाम के लिए पढ़ने से पहले बहुत जरूरी है कि एग्जाम के बारे में पढ़े। तो हमें सबसे पहले पता होना चाहिए कि एग्जाम के अंदर पूछा क्या जाता है। इस एग्जाम के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है, जो कि आप मान के चलो एक मैमथ टास्क है जिसके लिए प्रिपेयर करने में सबसे ज्यादा टाइम लगता है, वो है ये Legal एप्टीट्यूड का एग्जाम, Legal एप्टीट्यूड का सेक्शन। इसके अलावा आपको जनरल नॉलेज, करंट अफेयर से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आपको लॉजिकल रीजनिंग से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, और Legal एप्टीट्यूड जैसे ही सेक्शन Legal Reasoning का भी होता है जिसमें principle and fact based type के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उसके बाद मैथ्स से कुछ ज्यादा नहीं पूछा जाता है, कुछ रेयरली पूछा जाए तो पूछा जाए। उसके बाद वर्बल बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है जिससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब वर्बल में क्या-क्या पूछा जाता है मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। सो, अगर फ्रेंड्स मैं 2020 के पैटर्न के बारे में बात करूं तो ऐसा एज्यूम करा जा रहा है कि 2021 में भी यही पैटर्न रहेगा और कोई भी चेंज नहीं होने वाला है, जिसके अंदर क्या होता है टोटल 100 क्वेश्चंस आते हैं एंड टोटल मार्क्स जो होते हैं वो 400 मार्क्स का पेपर होता है, यानी कि करेक्ट करने के आपको प्लस 4 मिलते हैं।
इनकरेक्ट करने के आपको माइनस वन अवार्ड होते हैं और अगर आप कोई क्वेश्चन छोड़ देते हो तो आपको उस क्वेश्चन के लिए जीरो मिलता है। सो, अगर मैं सेक्शंस के बारे में बात करूं तो इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन का एक सेक्शन होता है, general knowledge and current affairs का दूसरा सेक्शन होता है। अब ये इंटरमिक्स भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि सेक्शन वाइज ही आएंगे। उसके बाद रीजनिंग एंड एनालिटिकल एबिलिटीज का तीसरा सेक्शन होता है, यानी कि एलआर और मैथ्स से अगर कुछ पूछ लिया जाए तो। And last legal awareness and legal aptitude को हम एक सेक्शन मानते हैं। तो जिसमें से सबसे इंपॉर्टेंट, जिसको प्रिपेयर करने में सबसे ज्यादा टाइम भी लगता है, वो हमारा Legal अवेयरनेस और Legal एप्टीट्यूड का सेक्शन रहता है, क्योंकि इसके बारे में आपका बैकग्राउंड नहीं होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने कभी कोई और एप्टीट्यूड एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर किया होगा तो आपने इंग्लिश के लिए भी प्रिपेयर किया होगा और आपने एलआर के लिए भी प्रिपेयर किया होगा। जीके तो चलो आपको कंटिन्यूअसली उसके टच में रहना पड़ता है तभी आपकी हो पाती है, लेकिन Legal अवेयरनेस और एप्टीट्यूड के बारे में बच्चे बहुत ज्यादा टच में नहीं होते हैं, तो इसको बेसिक से इनको स्टार्ट करना पड़ता है और इसके अंदर उनको एक कमांड बनानी पड़ती है। अगर फ्रेंड्स मैं बात करूं कि Legal एप्टीट्यूड के अंदर बेसिकली कौन-कौन से सब्जेक्ट्स पूछे जाते हैं, तो सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है Constitution. Constitution आप मान लीजिए कि DU LLB के एग्जाम के अंदर भर भर के पूछा जाता है, तो क्या आपको पूरा का पूरा Constitution पढ़ने की जरूरत है? नहीं, आप सेमेस्टर एग्जाम्स की तैयारी थोड़ा ना कर रहे हो। सो Constitution के कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स है जिससे सबसे ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फॉर एग्जांपल, सबसे पहला जो उसका इंट्रोडक्शन का पार्ट है कि स्टेट्स कैसे फॉर्म होती है, उसके बाद फंडामेंटल राइट्स का पार्ट हो गया, फिर डीपीएसपी हो गया, यानी कि directive, directive principles of state policy इसको कहते हैं, उसके बाद फंडामेंटल ड्यूटीज हो गया, उसके बाद आपके शेड्यूल्स हो गए, इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसके अलावा जो डिवीजन ऑफ पावर होती है यूनियन के बीच में और स्टेट्स के बीच में, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। Freedom of trade commerce intercourse, इससे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। ये कुछ, कुछ मेन मेन पार्ट्स है। उसके बाद यूनियन Judiciary से और उसके बाद स्टेट Judiciary से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। आईपीसी के अंदर आपको बहुत डिटेल के अंदर जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ आईपीसी से रिलेटेड क्वेश्चंस के अंदर आपको क्लैरिटी होनी चाहिए क्रिमिनल Law की। आपसे बहुत डिटेल में नहीं पूछा जाएगा कि ये मर्डर है या नहीं है, लेकिन अगर आपको कोई प्रिंसिपल दिया जाता है तो उसको अप्लाई कैसे करना है ये आपको आना चाहिए। इसके अलावा आईपीसी से बहुत ज्यादा जनरल डिफेंसेस और इसके अलावा प्राइवेट डिफेंस और ये सारी जनरल एक्सेप्शंस या जो एक्सेप्शंस हैं अपनी मर्डर की, इनसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो इसके बारे में आपको काफी क्लैरिटी होनी चाहिए। सो आईपीसी को तो आपको डिटेल में पढ़ना ही पड़ेगा। आईपीआर के बारे में बात करूं तो आईपीआर में बेसिकली मेजर तीन चीजें आती हैं। सबसे पहले आता है आपका ट्रेडमार्क्स, दूसरा आता है आपका कॉपीराइट और तीसरा आता है पेटेंट्स। इसके अलावा एक चीज और होती है जो कि होती है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन एंड, uh, एक और होती है आपका डिजाइन।
तो सबसे पहले तो आपको इन तीनों का डिफरेंस पता होना चाहिए कि ट्रेडमार्क, कॉपीराइट्स और पेटेंट्स के अंदर क्या-क्या डिफरेंस है, कहां कहां पे यूज होते हैं, वीपो से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो इस चीज के बारे में आपको क्लैरिटी होनी चाहिए। फैमिली Law तो आपको पता ही होगा, जैसे हिंदू Law और मुस्लिम Law से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसमें Hindu succession act, Hindu marriage act, divorce, इन सबसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। टॉर्ट्स काफी इंपॉर्टेंट होता है, स्ट्रिक्ट लायबिलिटी और ये सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं न्यूसेंस से रिलेटेड। एनवायरमेंट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है जिसके अंदर पॉल्यूशन से रिलेटेड और एनजीटी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो Legal एप्टीट्यूड के लिए आपको ये सारे सब्जेक्ट्स बहुत अच्छे से प्रिपेयर करने पड़ेंगे। इनको आपको डेली बेसिस पे टू आवर्स का टाइम आपको देना पड़ेगा। डेली बेसिस पे एटलीस्ट Legal एप्टीट्यूड को अगर आप टू आवर्स का टाइम नहीं देते, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस प्रैक्टिस नहीं करते, तो Legal एप्टीट्यूड का एग्जाम के अंदर आपको एक प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। और ऑन the contrary आप इस पे टू आवर्स डेली देते हो तो Legal एप्टीट्यूड को आप एग्जाम के अंदर अच्छे से कर सकते हो। अगर फ्रेंड्स मैं अदर Legal एप्टीट्यूड के टॉपिक्स के बारे में बात करूं, इसके ऊपर मैंने चैनल के ऊपर वीडियोस बना के भी डाली हुई है, इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा। Legal Maxims आपको बहुत अच्छे से आने चाहिए, Legal फ्रेजेस आपको पता होने चाहिए, थोड़े लैटिन के अंदर होते हैं। जैसे अभी हमने आईपीआर पढ़ा था तो कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड आपको क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। अब कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको ऑफर, एक्सेप्टेंस, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट और इन सारी चीजों से पूछे जा सकते हैं। इंडियन Legal सिस्टम से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि हायरार्की ऑफ कोर्ट्स क्या होते हैं, या कोर्ट्स की ज्यूरिसडिक्शन क्या होती है, या सेशंस कोर्ट कितनी सजा दे सकता है, हाई कोर्ट के पास क्या पावर्स होती है। रिट से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। उसके अलावा पॉलिटी से आपको रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल प्रेसिडेंट की पावर क्या है, प्रेसिडेंट की एज क्या होनी चाहिए, गवर्नर की एज क्या होनी चाहिए, प्राइम मिनिस्टर की एज क्या होनी चाहिए, या कौन कौन से ग्राउंड्स है इमरजेंसी के, या कौन कौन से ग्राउंड्स है जिसकी बेसिस पे आ, जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया उसको इंपीच किया जा सकता है या रिमूवल ऑफ जजेस हो सकता है। तो पॉलिटी बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, ये भी Legal एप्टीट्यूड में पूछा जाता है। इससे भी रिलेटेड मैं रेगुलर वीडियोस यूट्यूब चैनल के ऊपर डालता रहता हूं, तो यार प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि ऐसी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। उसके बाद फ्रेंड्स सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन जिसके अंदर बच्चों को Legal एप्टीट्यूड के बाद प्रॉब्लम होती है वो होती है जीके एंड करंट अफेयर्स। क्योंकि हम रेगुलरली जीके के टच में नहीं रहते हैं, करंट अफेयर्स हमारे बहुत वीक है। तो मैं आपको बताऊं करंट अफेयर्स में सबसे ज्यादा क्वेश्चंस कहां से पूछे जाते हैं। इन दो टॉपिक्स को तो आप रट के जाना, यूनाइटेड नेशंस यूएन यानी कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से आपको हर साल बहुत सारे क्वेश्चंस देखने के लिए मिलते हैं और इस साल भी आपको देखने के लिए मिलेंगे। सो इंटर यूनाइटेड नेशंस यानी कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, इंपॉर्टेंट कमिटीज जो इंडिया के अंदर रही है, खासकर क्रिमिनल Law के लिए कमिटीज जो रही हैं, हिस्ट्री एंड फ्रीडम से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल महात्मा गांधी जी ने क्विट इंडिया मूवमेंट कब लॉन्च करी थी, क्विट इंडिया मूवमेंट किससे रिलेटेड थी, या सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट किससे रिलेटेड थी, इकोनॉमी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, जनरल साइंस से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। स्पोर्ट्स एंड टूर्नामेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज लास्ट ईयर बहुत सारे टूर्नामेंट्स कैंसिल हो गए हैं, आगे फीफा आने वाले हैं, फीफा से रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। अवार्ड्स एंड प्राइजेस पूछे जा सकते हैं कि भारत रत्न किसको मिला है, या पद्मश्री या हाईएस्ट इंडिया का सिविलियन अवार्ड कौन सा होता है, ये सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। खेल रत्न अवार्ड पूछा जा सकता है, Legal न्यूज एंड डेवलपमेंट पूछा जा सकता है कि कौन सी नई Constitution अमेंडमेंट है या कौन से Law को सुप्रीम कोर्ट ने स्टे कर दिया। बुक्स एंड ऑथर से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। कॉन्फ्रेंस मीटिंग्स से क्वेश्चन पूछने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी कम है because इस बार सारी की सारी जो कॉन्फ्रेंस समिट्स एंड मीटिंग्स है वो सब वीसी वर्चुअल कॉन्फ्रेंसेस के थ्रू ही हुई है, वर्चुअल, तो इसीलिए इससे थोड़ा से चांसेस कम है, लेकिन फिर भी आपको बहुत इंपॉर्टेंट पता होना चाहिए। इसको आपको इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ पढ़ना है। उसके बाद नेशनल एंड इंटरनेशनल न्यूज से रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। Law कमीशन की रिपोर्ट सुपर इंपॉर्टेंट होती हैं, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। एंड लैंडमार्क सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स, इसके ऊपर मैंने दो वीडियोस बना के चैनल के ऊपर डाली हुई हैं, प्लीज आप इनको देख सकते हो। इसके अंदर मैंने 30 बहुत इंपॉर्टेंट 2020 की लैंडमार्क जजमेंट्स बताई है जिससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। उसके बाद अगर फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं कि करंट अफेयर्स आप कैसे कर सकते हो, तो प्लीज न्यूज़पेपर को डेली बेसिस पे पढ़ना स्टार्ट कर दो। इसका कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, इसका कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है। जितना थॉरली न्यूज़पेपर पढ़ोगे उतने अच्छे आपके करंट अफेयर्स हो जाएंगे। यूट्यूब चैनल्स बहुत सारे हैं जो बैंक एग्जाम की प्रिपरेशन करवाते हैं, जो एसएससी की प्रिपरेशन कराते हैं, वो डेली बेसिस पे करंट अफेयर्स अपलोड करते हैं अपने चैनल पे, तो उनको जाके सब्सक्राइब कर लो। इसके अलावा वेबसाइट्स है जागरण जोश, जीके टुडे, क्लाउड अफेयर्स, इन सबको भी जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हो। फ्यूचर के अंदर मैं आपको जीके की और करंट अफेयर्स की पीडीएफ्स प्रोवाइड करवा दूंगा। आपको लास्ट जून से लेके इस साल तक के जुलाई तक के करंट अफेयर्स तो आपको पता ही होने चाहिए। एंड 2021 के जितने भी करंट अफेयर्स होते हैं जनवरी से लेके जुलाई तक के, वो सारे के सारे आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो इसके लिए आपको डेली बेसिस पे न्यूज़पेपर और ये वेबसाइट तो यूट्यूब चैनल्स या आप किसी और तरीके से भी कर सकते हो, कोई ऐप इंस्टॉल करके कर सकते हो, तो वो डेली बेसिस पे आपको जरूर करने हैं because इससे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स अगर मैं वर्बल के बारे में बात करूं तो इसके अंदर आपको वोकैबुलरी देखने के लिए मिलती है, इडियम्स एंड फ्रेजेस देखने के लिए मिलते हैं, आरसीज आपको देखने के लिए मिलते हैं, ग्रामर करेक्ट इनकरेक्ट सेंटेंसेस आपको देखने के लिए मिलते हैं, one word substitution, fill in the blanks, ये सारे क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिलते हैं। तो जब भी आप Legal एप्टीट्यूड कर रहे होगे उसके साथ साथ आप वर्बल के ऊपर भी प्रिपेयर करोगे, यानी कि वोकैब आपको करनी पड़ेगी, ऐसे नहीं है ऑटोमेटिकली आ जाएगी। अगर आप वोकैब के अंदर अच्छा परफॉर्म कर लेते हो तो श्योरली आप बाकी बच्चों से आगे लीड में चले जाओगे, because generally क्या होता है वोकैब मेजोरिटी ऑफ बच्चों की पुअर होती है। तो अगर आप अपनी Legal वोकैब और वोकैब को अच्छा कर लेते हो तो आपकी एक अच्छी परफॉर्मेंस निकल के आएगी। और उसी के साथ साथ idioms and phrases legal maxims की तरह इंपॉर्टेंट है। आरसीज की आपको थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं होते लेकिन फिर भी। एंड ग्रामर का अगर आपका बेस नहीं है तो प्लीज इसके ऊपर जरूर प्रिपेयर कर लेना, because correct incorrect sentences आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। प्रेपोजिशन की एरर्स, आर्टिकल्स की एरर्स, नाउन प्रोनाउन की एरर्स, ये सारे क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। उसके बाद अगर फ्रेंड्स मैं क्वांट और एलआर के अंदर बताऊं तो ज्यादातर ये डोमिनेटेड एलआर से ही रहता है। क्वांट से रिलेटेड रेयरली कुछ क्वेश्चंस, चार पांच क्वेश्चंस पूछ ले जाएं तो पूछ ले जाएं। एलिमेंट्री मैथमेटिक्स जैसे कि मैंने आपको बताया था, एनालॉजीज बहुत इंपॉर्टेंट है because ये वर्बल के साथ ही मिक्स होकर ये टॉपिक आता है। उसके बाद series completion, coding decoding, directions, blood relations, logical puzzle, syllogism, इनको करने का सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका है, वो है प्रैक्टिस। जितनी स्ट्रांग आप इनकी प्रैक्टिस करोगे उतना ही आप इनके अंदर अच्छे होते चले जाओगे। और आपको अगर ऐसा लगता है कि मैं एग्जाम में देके इनको ऐसे ही कर लूंगा, तो प्लीज ऐसे मिथ के अंदर मत रहना, क्योंकि एग्जाम के अंदर एक प्रेशर होता है और वहां पे आपको समझ नहीं आता कि फिर ये कैसे होंगे। इनकी श्योरली आपको अच्छे से प्रैक्टिस करके जानी है, because कोई भी सेक्शन के ऊपर अगर आपने उसको वीक छोड़ा वो ही आपको एग्जाम के अंदर हॉन्ट करेगा। उसके बाद अगर फ्रेंड्स मैं बताऊं प्रीवियस ईयर पेपर्स, इनको तो डेफिनेटली करके जाना, एटलीस्ट पिछले 5 से 10 साल के सारे के सारे प्रीवियस ईयर पेपर्स करके जाना, इजीली आपको मिल जाएंगे, अमेजॉन के ऊपर मिल जाएंगे। जो बच्चे दिल्ली के अंदर रहते हैं वो Law Faculty के अंदर जाके भी इसको परचेज कर सकते हैं, वहां पे बुक स्टॉल्स है, वहां पे आपको ये मिल जाएंगे, फ्लिपकार्ट के ऊपर मिल जाएंगे। आप ये मान के चलिए 20 टू 25% पेपर रिपीट होता है पास्ट ईयर्स के अंदर से, क्वेश्चंस वही होते हैं, बार बार थोड़ा सा फॉर्म चेंज होके आ जाते हैं। तो अगर आप पास्ट ईयर पेपर्स कर लोगे, और जो कि डेफिनेटली आपको करने ही है, तो आपको कोई चैलेंज एग्जाम के अंदर नहीं आने वाला है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको वीकली मॉक्स देने हैं। वीकली मॉक्स इसलिए देने हैं क्योंकि आपको पता लग जाएगा कि जो आप पढ़ रहे हो वो आप एग्जाम में कर भी पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। आपको आपके वीक पॉइंटर्स पता लग जाएंगे कि आपका Legal एप्टीट्यूड वीक है या आपकी जीके वीक है या आपकी वर्बल वीक है, तो आपको इसका आइडिया लग जाएगा। ग्लिम्स ऑफ द एग्जाम रहेगा, ताकि आपको ये रहेगा कि एग्जाम के अंदर आपको कोई नई चीज देखने के लिए नहीं मिल गई। आप अपने आप को कॉन्टिन्यूअसली टेस्ट करते रहोगे, इससे आपकी रिवीजन भी होती रहेगी और आपको कॉन्फिडेंस भी मिलेगा। तो अगर आपने कोई टेस्ट सीरीज नहीं ली है तो प्लीज कोई ना कोई टेस्ट सीरीज जरूर परचेज कर लो और अभी से ही वीकली मॉक्स देने की हैबिट डेवलप कर लो। ये कर लोगे, आई कैन श्योर यू आप CLC LC 1 के अंदर लैंड कर जाओगे। और अगर आपने ये नहीं किया तो आपको कोई भी 3 Centres मिलने बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएंगे। एंड फ्रेंड्स मैं आपको बहुत ज्यादा एक इंपॉर्टेंट एक चीज बताना चाहता हूं कि कैसे अब आपको प्रिपेयर करना है। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर हम सिर्फ पास्ट ईयर पेपर्स ले लेंगे, ठीक है, इसके अलावा हम एक गाइड बुक ले लेंगे, फॉर एग्जांपल सिंघल या यूनिवर्सल की ले लेंगे तो उससे हो जाएगा। मैं आपको बताना चाहता हूं सिर्फ और सिर्फ गाइड बुक्स के ऊपर रिलाई मत करना, बिकॉज क्या होती है, एक तो ये बहुत ज्यादा वॉल्यूमिनस है, इसके अलावा इसके अंदर जो आंसर्स होते हैं वो 100% करेक्ट नहीं होते हैं, बहुत सारे आंसर्स के अंदर आपको एरर देखने के लिए भी मिलती है। तो अगर आप इनको कॉन्सेप्ट बुक्स के अंदर से पढ़ोगे, फॉर एग्जाम्पल कौन से Legal एप्टीट्यूड के जो सब्जेक्ट्स होते हैं, फॉर एग्जाम्पल Constitution को, फॉर एग्जाम्पल टॉर्ट्स को, फॉर एग्जाम्पल फैमिली Law को या आईपीसी को, तो आपको एक इन डेप्थ नॉलेज हो जाएगी, आपको क्लैरिटी ऑफ कॉन्सेप्ट्स हो जाएगा। एंड उसके बाद आप गाइड बुक्स को गाइड की तरह पढ़ो, इनको मेन बुक्स की तरह ना पढ़ो। तो अगर ये चीजें आप करते हो तो आपको एग्जाम के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, आपके बेसिक स्ट्रांग हो जाएंगे। इनफैक्ट आपको अपकमिंग सेमेस्टर्स के अंदर भी इसकी हेल्प मिलेगी। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर, जिसके अंदर मैंने आपको बताया कि आपको DU LLB 2021 के लिए कैसे प्रिपेयर करना है। 3 मंथ्स का टाइम आपके लिए, 4 मंथ्स का टाइम मोर देन सफिशिएंट है। इसके अंदर आप अच्छे से मेहनत करो, मैं फ्यूचर के अंदर भी और भी वीडियोस बनाता रहूंगा जिसके अंदर मैं बताता रहूंगा कि आपको और कैसे प्रिपेयर करना है और क्या-क्या चीजें आप कर सकते हो, या एग्जाम से रिलेटेड कोई भी अपडेट आती है तो वो भी आपको चैनल पे मिलती रहेगी। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना। अब मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलूंगा। Thanks a lot, all the best, God bless you.